नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे। दोस्तों, आज मैं आप सभी को शुक्र पर्वत से related महत्वपूर्ण जानकारी दूंगा, मतलब venus mount से। आपके अंगूठे के बाद का पोर्शन और लाइफ लाइन के पहले का पोर्शन शुक्र पर्वत होता है। और सबसे पहले जान लीजिए कि शुक्र पर्वत क्या होता है। देखिए, शुक्र पर्वत हमें लग्जरियस लाइफ के विषय में अच्छे से बताता है, मतलब सारी लग्जरीज जो हमारे लाइफ में आएंगी, नहीं आएंगी, कम रहेगी, ज़्यादा रहेगी, इंसान की सुंदरता, उसका सीरत, उसका शरीर का गठन और जो प्रोग्रेस मिलता है इंसान को जॉब में, शादी के बाद शादी और इन सब से related महत्वपूर्ण जानकारी देता है। मतलब लग्जरी लग्जरीज के बारे में, जो सुख सुविधाओं के जो साधन होते हैं उन सब के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी देता है। तो देखिए दोस्तों, अगर शुक्र पर्वत पर हॉरिजॉन्टल लाइन हो, हॉरिजॉन्टल मीन्स आड़ी रेखाएं, मतलब इस प्रकार से नीचे गिरी हुई रेखाएं, लेटी हुई रेखाएं, इस प्रकार से हॉरिजॉन्टल लाइन अगर आपके हाथ में है और ज़्यादा है, इस प्रकार से है, तो इसका मीनिंग क्या होता है? देखिए दोस्तों, इसका मतलब ये होता है कि ऐसे लोग जो है सोचते बहुत ज़्यादा हैं, बा, बात का जो है बतंगड़ बना देते हैं। मतलब सौ बात की एक बात अगर कही जाए तो राई का पहाड़, छोटी छोटी बातों को भी ये लोग इतना सोच सोच के बड़ा कर देते हैं कि एक्सप्रेस कर पाना उससे बहुत मुश्किल है। इनके इसी नेचर के कारण इनका जो लोगों के साथ बनता है, भले ही इनका जल्दी लोगों के साथ बने या फिर मिलनसार नेचर हो, लेकिन बहुत जल्दी ऐसा देखा गया है इन लोगों में कि इनका झगड़ा भी बहुत होता है। घर बार में ही बहुत लोगों से नहीं बन पाता है, बाहर भी लोगों से नहीं बन पाता है, क्योंकि ये लोग जो है थोड़ी सी भी बात सहन इनमें करने की काबिलियत नहीं होती। ये लोग छोटी छोटी बातों को भी इतना बड़ा बना देते हैं कि वो झगड़े का रूप ले लेता है और इसी कारण से जीवन में इनके तनाव बहुत रहता है, झगड़ा, झंझट, फसाद वगैरह ये सब ज़्यादा रहता है। तो इन सबको यही मेरी तरफ से राय है कि सोचना कम करें, और ये एक दोष होता है, सही नहीं होता। मेन बात यह है कि ऐसे लोगों के जीवन में थोड़ा सुख सुविधाओं में भी कमी पाई गई है, तो इसमें यही हम कहना चाहेंगे कि आपको शुक्र के उपाय करने चाहिए, क्योंकि ये रेखाएं ऐसी हैं कि आगे चल के आपके लाइफ लाइन को भी क्रॉस कर सकती हैं, काट सकती हैं, क्योंकि बहुत बार देखा गया है कि इस प्रकार की रेखाएं आगे चल के इस प्रकार से लाइफ लाइन को काट देती हैं। तो ये इसका मतलब हो गया कि एंड में प्रॉब्लम देगा। तो इस प्रकार से आपको जो है सोचना विचारना कम करना चाहिए, और महत्वपूर्ण अगर आपके हाथ में ये है तो शुक्र के उपाय ज़रूर करने चाहिए। तो दोस्तों, जो भी आपके डाउट हो, जो भी दिक्कत परेशानी हो, मुझे ज़रूर कमेंट में बताएं, मैं सबका जवाब दूंगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।